इन दिनों जहाज़ों को बनाने में लाखों डॉलर खर्च होते हैं और फिर कभी-कभी दुनिया की हर चीज़ की तरह उन्हें भी रखरखाव की आवश्यकता होती है। क्या आपने कभी सोचा है कि यह कैसे किया जाता है या अधिक सटीक रूप से ऐसा कहाँ होता है? इस प्रश्न का उत्तर पाने के लिए यह वीडियो पूरा देखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। यह एक dry dock में होता है जहां जहाज को पानी से बाहर ले जाया जाता है ताकि उन हिस्सों तक पहुंचाया जा सके जो आमतौर पर पानी के नीचे होते हैं। Dry dock एक संरक्षित क्षेत्र है जिसमें हर प्रकार के जहाजों का निर्माण, मरम्मत और रखरखाव किया जाता है। यह निर्माण या व्यवस्था पानी को एक क्षेत्र में भरने की अनुमति देती है जिसे लॉक भी कहा जाता है, ताकि जहाज को डॉक के अंदर और बाहर मैन्यूवर किया जा सके। सोलास की आवश्यकताओं के अनुसार सभी कार्गो जहाजों को पांच साल की अवधि के भीतर दो बार एक dry dock में हल के कंप्लीट सर्वे और 36 महीनों से कम के भीतर एक इंटरमीडिएट सर्वे की आवश्यकता है। इसमें हल, प्रोपेलर, रडर आदि और अन्य भागों का रखरखाव शामिल है जो पानी में डूबे हुए हैं और सेलिंग के दौरान जहाज के क्रू दल द्वारा वहां पहुंचना या उनका निरीक्षण किया जाना संभव नहीं है। दुनिया भर में विभिन्न प्रकार की dry dock सुविधाएं उपलब्ध हैं, जिनमें से ग्रेविंग डॉक और फ्लोटिंग डॉक का सबसे अधिक उपयोग किया जाता है। ग्रेविंग डॉक आमतौर पर तटीय जल के पास की भूमि पर ब्लॉक, दीवारों और फाटकों के साथ एक आयताकार ठोस कंक्रीट निर्माण के साथ बनाया जाता है। ship को dry dock के अंदर शिफ्ट कर दिया जाता है और ब्लॉक्स पर टिका दिया जाता है। जहाज जरूरत अनुसार स्थिति में होने के बाद डॉक गेट को बंद कर दिया जाता है और पानी निकाल दिया जाता है। एक फ्लोटिंग डॉक एक यू शेप की संरचना के रूप में होता है जिसका उपयोग मुख्य रूप से उन जहाजों को ले जाने के लिए किया जाता है जो दुर्घटना के शिकार हो गए हैं और इस हद तक क्षतिग्रस्त हो गए हैं कि वे कोस्टल डॉक में आगे बढ़ने में असमर्थ हो गए हों। हालांकि अब कई सामान्य समुद्री जहाज, छोटे और मध्यम आकार के जहाज भी फ्लोटिंग डॉक में ड्राई डॉकिंग कर रहे हैं। एक बड़े वेसल को ले जाने के लिए कई यू प्रकार के फ्लोटिंग डॉक को जोड़ा जा सकता है। एक बार जब जहाज के प्रबंधक द्वारा dry dock के प्रकार का चयन कर लिया जाता है तो अगली प्रक्रिया जहाज के dry dock में प्रवेश करने के लिए तैयार की जाती है और फिर जहाज की कील को ध्यान से dry dock फ्लोर में प्रदान किए गए ब्लॉक पर रखा जाता है। जब जहाज ब्लॉक को छूते हैं तो संपर्क बिंदु में एक प्रतिक्रिया होती है जो गुरुत्वाकर्षण के केंद्र जी को उठाती है और मेटासेंट्रिक हाइट को भी बढ़ाती है। इसलिए इसकी भरपाई के लिए पर्याप्त प्रारंभिक मेटासेंट्रिक ऊंचाई की आवश्यकता होती है।
डॉक में प्रवेश करते समय जहाजों को सीधा होना चाहिए, जिसका अर्थ है कि जब जहाज़ कील ब्लॉक को छूता है तो पोर्ट या स्टारबोर्ड लिस्ट नहीं होना चाहिए। यदि जहाजों का संपर्क बिंदु और कील ब्लॉक वेसल की केंद्र रेखा के बाहर है तो यह जहाज़ को पलटने के लिए मजबूर कर सकता है। जहाज़ के कील को ब्लॉक्स पर बैठाते समय आमतौर पर एक मॉडरेट ट्रिम एफ्ट रखी जाती है। जैसे ही डॉक में पानी का स्तर कम होता है या हल्की सी ट्रिम एक के बाद एक स्टर्न और बो को ब्लॉक्स के ऊपर सही से चढ़ने में मदद करता है। ट्रिम के कारण वेसल के हल और कील पर भार और दबाव कम रहता है। Dry dock का फर्श कील ब्लॉक से पंक्तिबद्ध है, जो इस तरह व्यवस्थित है कि वे जहाज़ के भार को सहन कर सके। जब जहाज़ का स्टर्न वाला हिस्सा ब्लॉक में बैठता है, उस क्षण तक पूरे जहाज़ का वज़न ब्लॉक द्वारा वहन किया जाता है। इस समय के अंतराल को एक क्रिटिकल पीरियड कहा जाता है। तो इस महत्वपूर्ण अवधि के दौरान क्या होता है और क्यों? जब ship स्टर्न सिर्फ़ कील ब्लॉक को छूता है तो जहाज़ के वज़न का हिस्सा कील ब्लॉक्स द्वारा वहन किया जाता है। स्टर्न और कील ब्लॉक के बीच का संपर्क एक नॉर्मल रिएक्शन या अप थ्रस्ट उत्पन्न करता है। Dry dock में पानी का स्तर कम होते ही इस अपवर्ड नॉर्मल रिएक्शन का मैग्नीट्यूड कम हो जाता है। इसलिए डॉकिंग से पहले पर्याप्त सकारात्मक मेटासेंट्रिक ऊंचाई बनाए रखना बहुत महत्वपूर्ण है, जिसके अभाव में जहाज़ किसी भी तरफ़ टिल्ट या मुड़ सकता है या यहाँ तक कि कील ब्लॉक से फिसलकर पलट भी सकता है। ब्लॉक्स पर जो अधिकतम दबाव डाला जा सकता है, वह ब्लॉक्स के प्रयुक्त सामग्री जिनसे वो बना हुआ है, उन पर पूरी तरह से निर्भर करता है। इस वैल्यू को कांस्टेंट रखकर प्रत्येक ब्लॉक के लिए आवश्यक न्यूनतम ब्लॉक क्षेत्र की गणना की जाती है। यदि आप वेट कर्व का निरीक्षण करते हैं तो यह आमतौर पर मिडशिप क्षेत्र में अधिक होता है और आगे और पीछे के क्षेत्र में घटता है। कील ब्लॉक पर लगाए गए दबाव को ब्लॉक प्रेशर कहा जाता है और औसत ब्लॉक प्रेशर जहाज़ के कुल वज़न को कुल बियरिंग क्षेत्र से विभाजित करके प्राप्त किया जाता है। सभी नियोजित कार्य पूरा होने के बाद डॉक में पानी भरा जाता है और जहाज़ डॉक के बाहर प्रस्थान के लिए तैयार हो जाता है। इस समय सबसे महत्वपूर्ण बात यह सुनिश्चित करना है कि मरम्मत के लिए किए गए सभी ओपनिंग्स बंद हैं और हल का कोई भी हिस्सा खुला ना हो जिनमें पानी भर सकता है। इसके अलावा एक बार जब जहाज़ ब्लॉक से निकल जाए, तब यह सुनिश्चित करने के लिए कि एक्सेप्टेबल मेटासेंट्रिक हाइट या जीएम प्राप्त कर ली गई है और अंत में एक कंप्लीट स्टेबिलिटी चेक किया जाना चाहिए। फिर जहाज़ को टग्स और shipyard कर्मियों की मदद से dry dock से बाहर निकाला जाता है। एक बार जब वेसल या जहाज़ सुरक्षित एंकर क्षेत्र में पहुँच जाता है तो जहाज़ समुद्री परीक्षणों से गुजरता है ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि dry dock में मरम्मत की गई मशीनरी सहित सभी मशीनरी ठीक से काम कर रही हैं। समुद्री परीक्षण पूरा होने पर वेसल को वापस सर्विस में कमीशन किया जाता है।
ड्राई डॉकिंग एक ऐसा ऑपरेशन है जो जहाज़ के क्रू को जहाज़ के उन क्षेत्रों को देखने और सीखने की अनुमति देता है जहाँ जहाज़ के सेलिंग के दौरान देखा या पहुँचा नहीं जा सकता। यह जहाज़ प्रबंधक को जहाज़ के हल और उन मशीनों की स्थिति का आकलन करने में भी मदद करता है जो जहाज़ के पानी में होने पर पहुँचने योग्य नहीं होती हैं। दुनिया का सबसे बड़ा dry dock वर्तमान में भारत में है, जिसकी लंबाई छह सौ बासठ मीटर और चौड़ाई पैंसठ मीटर है। हम आशा करते हैं कि इस वीडियो से आपने कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीखा होगा। अगर आप ऐसे ही वीडियो आगे देखना चाहते हैं तो हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।